गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? I hope ज़बरदस्त होंगे और तैयारी भी आप लोगों की ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। ghatank karni की दूसरी क्लास है जिसमें टाइप टू को कवर करेंगे और जो लोग नए जुड़ रहे हैं उन्हें बता दें कि सबसे पहले किसी भी चैप्टर के उदाहरण को यहाँ पर सॉल्व कर करा रहा हूँ और उसके बाद जब उदाहरण एक एक टाइप अलग अलग तरीके से मैं सॉल्व करा देता हूँ अलग अलग क्लासेस में, फिर उसके बाद एक्सरसाइज में आते हैं और एक्सरसाइज में परीक्षा में आपको प्रश्न किस तरह से सॉल्व करना है यह डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो डेली शाम को सात बजे SSC GD का प्रीवियस ईयर मैथ्स मैं सॉल्व करा रहा हूँ 2021 में आए प्रश्नों को, और डेली सुबह छः बजे रीजनिंग के प्रीवियस ईयर प्रश्नों को सॉल्व करा रहा हूँ SSC GD की। अगर SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो यह क्लासें आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली हैं। ठीक है, चलिए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। टाइप ए देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह, ठीक है, और प्लस इस तरह से इन्फिनाइट तक है। तो देखें, सबसे पहले इसे बिल्कुल बेसिक से समझेंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसे आप ट्रिक से भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है अंडर रूट बारह प्लस रूट बारह प्लस रूट बारह और इस तरह से इन्फिनाइट तक दिया गया है, तो आप इसे मान सकते हैं x, ठीक है। और फिर कर लीजिए इन दोनों पक्षों का वर्ग, यानी दोनों तरफ स्क्वायर कर लीजिए। तो यहाँ पर जब स्क्वायर होगा एक रूट तो यह हट जाएगा, बचेगा कितना, बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस इस तरह से इन्फिनाइट तक बचेगा, बराबर कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर फिर क्या बचा है, अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह, इस तरह से इन्फिनाइट तक चलता जा रहा है। और इसकी वैल्यू क्या मानी है, एक्स मानी है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बारह प्लस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, और इन सब का पक्षांतर इस तरफ कर देंगे तो क्या हो जाएगा, x square minus x minus बारह बराबर जीरो। ठीक है, अब देखें x के ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिनका गुणा बारह आ जाए और घटाने पर यानी उनका अंतर जो है वह एक रहे। तो ऐसे कौन कौन से फैक्टर बनेंगे, चार तिया बारह, तो x square minus four x और प्लस थ्री एक्स बराबर कितना आएगा, बारह, सॉरी माइनस यहाँ पर बारह बराबर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। x अगर यहाँ से कॉमन करते हैं तो x minus चार आएगा प्लस तीन यहाँ से कॉमन करते हैं तो x माइनस तीन चौको बारह यानी चार आएगा, बराबर कितना है, जीरो है। X माइनस चार अगर कॉमन कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा, x plus तीन आ जाएगा, बराबर कितने के है, जीरो के है। तो यहाँ से आप देखेंगे कि x की दो वैल्यू निकली है, एक तो निकली है x बराबर x माइनस चार बराबर जीरो होगा तो x बराबर कितना आएगा, चार आएगा, और दूसरा मान आएगा x बराबर माइनस के तीन, ठीक है। तो दो यहाँ पर मान निकले हैं x के, और x आपने किसे माना था, इस पूरे समीकरण को x मान लिया था, अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह इन्फिनाइट तक। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, जो पॉजिटिव मान रहेगा यही इसका मान होगा, इसका मान कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है ना। देखो अगर इसी प्रश्न को ना ट्रिक से करें तो ट्रिक्स क्या होगी इसकी, जब देखेंगे हम यहाँ पर प्लस लगा हुआ है, रूट बारह प्लस रूट बारह प्लस रूट बारह इन्फिनाइट तक है, तो यहाँ पर बारह के हमें दो ऐसे फैक्टर, क्योंकि हमें यहाँ पर भी दो फैक्टर करने पड़ रहे हैं, तो दो ऐसे फैक्टर ढूंढने हैं जिनका गुणा करने पर बारह आए और जिनका अंतर एक हो। ध्यान रखना है अंतर एक होना चाहिए, ऐसे दो फैक्टर करने हैं और उनका गुणा करने पर यहाँ पर रूट के अंदर प्राप्त संख्या हमें प्राप्त हो जाए। जैसे यहाँ पर कितनी है, बारह है तो बारह मिल जाए, ठीक है। तो ऐसे दो फैक्टर कौन कौन से होंगे, चार और तीन, चार गुणे तीन, और इनका अंतर कितना होगा, एक होगा। अगर प्लस लगा है तो यह बड़ी वाली संख्या इसका उत्तर हो जाएगी, यानी चार इसका आंसर हो जाएगा। अगर यहीं पर माइनस लगा होता तो फिर ये जो चार है ना ये निगेटिव आता और x बराबर जो तीन है ये पॉजिटिव आ जाता। तो फिर अगर माइनस लगा होगा तो छोटी वाली संख्या उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगर प्लस लगा है तो चार और माइनस लगा है तो तीन। यह इसकी शॉर्ट ट्रिक होगी जो आगे मैं आपको आगे वाले प्रश्नों में भी समझाऊंगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर अंडर रूट तीस प्लस अंडर रूट तीस प्लस अंडर रूट तीस प्लस इस तरह से इन्फिनाइट तक लिखा हुआ है, ठीक है। इसका मान पूछा जा रहा है तो इसके क्या करने, तीस के दो फैक्टर बनाने, छः पंचे तीस, जिनका गुणा करने पर तीस आया और इनका अंतर कितना होना चाहिए दोस्त, एक होना चाहिए। बस बड़ी वाली संख्या जो होगी यह हमारा आंसर हो जाएगी। तो यहाँ पर उत्तर क्या आ जाएगा, छः, ठीक है। इसका मान क्या होगा, छः होगा, ठीक है। इस क्लास की सॉल्व pdf जो है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम में मिल जाएगी, और टेली, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसमें मैं जितनी भी क्लासें होती हैं सबका pdf सॉल्व pdf क्लास का अपलोड कर देता हूं, तो आपको वहां से सारे pdf मिल जाएंगे, ठीक है, क्लास के बाद।
अब यहाँ पर अगर क्वेश्चन तीन की बात करें तो देखें 110 माइनस एक सौ दस माइनस एक सौ दस दिया गया है रूट के अंदर और इन्फिनाइट तक दिया गया है। कंडीशन क्या है, इन्फिनाइट तक होना चाहिए और रूट के अंदर रूट होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर माइनस लगा हुआ है तो 110 के दो फैक्टर करेंगे, 11 गुणे 10, तो यहाँ पर छोटी वाली संख्या आंसर हो जाएगी, क्या होगा, 10 यहाँ पर आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसे उसी तरह से एक प्रश्न को सॉल्व करके देखें तो यहाँ पर इसे क्या मान लेंगे, x मान लेंगे, और जब इसे x मानेंगे फिर दोनों पक्षों का स्क्वायर करेंगे तो यह हो जाएगा x minus sorry एक सौ दस माइनस एक्स और इधर बराबर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। जब इस इनका इधर पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, x square plus x minus एक सौ दस। घटाने पर एक आना चाहिए, गुणा करने पर एक सौ दस आना चाहिए, तो कौन सी संख्या होगी, दस और ग्यारह, तो एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स माइनस दस एक्स बराबर कितना, माइनस कितना होगा, एक सौ दस बराबर कितना आ जाएगा, जीरो। एक्स कॉमन करेंगे तो एक्स प्लस ग्यारह होगा और यहाँ से माइनस दस कॉमन करेंगे तो एक्स प्लस ग्यारह होगा बराबर जीरो आ जाएगा। एक्स प्लस ग्यारह कॉमन कर लेंगे तो बचेगा कितना, एक्स माइनस दस बराबर जीरो। एक्स प्लस ग्यारह है तो यहाँ पर एक्स की एक्स का मान क्या आएगा, माइनस ग्यारह आएगा और यहाँ पर एक्स माइनस दस बराबर जीरो होगा तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा, यानी छोटी संख्या जो होगी वह यहाँ पर आंसर हो जाएगी। तो I hope आपको इसकी ट्रिक भी समझ में आ गई होगी और इसका जो कॉन्सेप्ट है, इसके पीछे की जो कहानी है वह पूरी आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर चार आपको सॉल्व करना है, इसका आंसर क्या होगा यह आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन मतलब कौन सा उत्तर सही होगा ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, टाइप बी। अब टाइप बी में देखें दिया गया है तीन प्लस तीन प्लस तीन इस तरह से और इन्फिनाइट तक दिया गया है, रूट के अंदर रूट है। देखिए यहाँ पर जब भी आपको इस तरह का प्रश्न मिलेगा तो आपको ऑप्शन की हेल्प लेनी है। अगर आपको प्रश्न को जल्दी से जल्दी सॉल्व करना है तो ऑप्शन की हेल्प लेनी है, ठीक है। और यहाँ पर ऑप्शन आपको या तो पॉइंट में मिलेंगे, ठीक है, या फिर मिलेगा कि दो और तीन के बीच, मतलब इसका मान क्या होगा, तो इस तरह से ऑप्शन मिलेगा दो और तीन के बीच, तीन और चार के बीच, चार और पाँच के बीच। तो यह आपको इसमें निकाल लेना है, बस आपको यह निकालना है कि यह किसके किसके बीच होगा। यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर रूट तीन रूट तीन रूट तीन लिखा हुआ है। अगर इसके पहले हम देखते आ, कुछ ऐसी संख्या, अगर रूट तीन का हम फैक्टर बनाएं तो तीन एक कम तीन, इनका अंतर कितना आएगा, दो आएगा।
रूट तीन यानी तीन के कोई भी ऐसे दो फैक्टर नहीं बनेंगे जिनका गुणा करने पर तीन आ जाए और इनका अंतर जो है वह एक हो। कोई भी ऐसे परफेक्ट नंबर यानी पूर्ण संख्याएं ऐसी नहीं मिलेंगी। तो इसके पहले कौन सी संख्याएं हम देखेंगे, रूट दो, रूट दो प्लस रूट दो प्लस रूट दो, अगर इस तरह से लिखा होता तो यहाँ पर दो एक कम दो, गुणा करने पर दो आया और दो और एक का अंतर एक आएगा, प्लस लगा है तो बड़ी संख्या क्या होगी दो, इसका मान क्या आ जाएगा दो आ जाएगा। ठीक है, तो एक तो यह हो गया, मतलब इस रूट तीन रूट तीन रूट तीन का मान इस रूट दो रूट दो रूट दो से तो ज़्यादा होगा ना, मतलब इसका मान जो है वह दो से ज़्यादा होगा। ठीक है, और उसके बाद इसका मान जो है वह रूट छः प्लस रूट छः प्लस रूट छः इन्फिनाइट तक अगर लिखा हुआ हो तो इसको क्या होगा, तीन दूनी छः और बड़ी संख्या यानी तीन इसका आंसर होगी। तो यह छः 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 से तो कम होगा ये, तो दो से ज़्यादा और तीन से कम होगा। ठीक है, तो दो और तीन के बीच में इसका आंसर होगा पहले वाले क्वेश्चन का। अगर हम इसे सॉल्व करना चाहें तो क्या करेंगे, उसी तरह से x मानेंगे और फिर यहाँ पर बनेगा तीन प्लस एक्स बराबर x square, x square minus x minus तीन बराबर जीरो। यहाँ पर इसकी तुलना कर लेंगे a x square plus b x plus c बराबर जीरो से, तो ए बराबर कितना आ जाएगा, ए बराबर आ जाएगा एक, बी बराबर आ जाएगा माइनस एक और सी बराबर आ जाएगा माइनस तीन। फिर हम यहाँ पर धराचार्य सूत्र लगाएंगे, minus b plus minus under root b square minus four a c बटे टू ए। ठीक है, इस फार्मूले में यह मान रख देंगे और एक बार यहाँ पर प्लस एक बार माइनस रखेंगे, दो मान आएंगे, जो मान पॉजिटिव होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो मान आएगा वो पॉइंट में आएगा, यानी दो दशमलव कुछ आएगा। ठीक है, तीन से कम होगा, दो से ज़्यादा होगा, तो दो और तीन के बीच में इसका कुछ भी मान आएगा। तो जब इस तरह के प्रश्न अभी हम लोग एक्सरसाइज में सॉल्व करेंगे तो मैं आपको वहाँ पर बताऊंगा कि कैसे आप इसे ऑप्शन देख करके चुटकियों में बहुत ही कम समय में सेकेंडों में सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। कुछ इस तरह से ही यह प्रश्न भी दिया गया है, पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच। अब देखें इसमें और इसमें अंतर क्या है, रूट दो प्लस दो प्लस दो और छः प्लस छः प्लस छः के बीच में यह भी है और उन्हीं दोनों के बीच में यह भी है, लेकिन यह वाला जो होगा रूट तीन प्लस तीन प्लस तीन, यह दो के ज़्यादा पास होगा। ठीक है, क्योंकि छः इससे ज़्यादा बड़ा मान है, इससे पास होगा दो, तो दो के ज़्यादा नज़दीक होगा, यानी दो दशमलव पाँच से कम होगा। और यहाँ पर जो मान आएगा वह दो दशमलव पाँच से अधिक आएगा। यह भी क्या है, रूट दो प्लस रूट दो प्लस रूट दो से बड़ा होगा और रूट छः प्लस रूट छः प्लस रूट छः से छोटा होगा, लेकिन छः के ज़्यादा पास है तो यह दो दशमलव पाँच से बड़ा और तीन से छोटा होगा इसका मान, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर जब इनके ऑप्शन मिलेंगे तब और भी आसानी से निकाल पाएंगे। आगे बढ़ते हैं टाइप सी की तरफ। यहाँ पर देखें गुणा किया गया है रूट पाँच, फिर उसके बाद इंटू रूट पाँच, फिर रूट पाँच, इस तरह से इन्फिनाइट तक किया गया है। इन्फिनाइट तक जब भी किया जाएगा तो हम इसे क्या मान लेते हैं, एक्स। एक क्वेश्चन को डिटेल में सॉल्व करते हैं और उसके बाद मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जब दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा पाँच, रूट हट जाएगा यहाँ पर, और फिर क्या बचेगा, रूट पाँच इंटू रूट पाँच इंटू रूट पाँच, इस तरह से इन्फिनाइट तक, बराबर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। इसका मान क्या है, एक्स है, तो पाँच इंटू एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। अब देखिए जो इसकी ट्रिक है वह यह है कि अगर इन्फिनाइट तक गुणा हो रहा है तो जिन संख्या का, जिस संख्या का गुणा होगा वही संख्या उत्तर हो जाएगी। जैसे रूट पाँच इंटू रूट पाँच इंटू रूट पाँच है तो पाँच ही इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आगे अगला क्वेश्चन जो दिया गया क्वेश्चन नंबर टू, रूट छः प्लस सॉरी इंटू रूट छः इंटू रूट छः, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, यहाँ पर आंसर सीधे सीधे हम बता देंगे क्या हो जाएगा दोस्त, छः हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह इन्फिनाइट तक है, आंसर क्या होगा दोस्त, ग्यारह होगा, ठीक है। जो यहाँ पर दिया गया वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ भी चेक ही नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पर चौथे में कौन सा ऑप्शन होगा, तो चौथे में ऑप्शन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा पंद्रह। अब देखिए यहाँ पर अभी क्वेश्चन का थोड़ा सा लेवल बढ़ेगा और टाइप डी में आपको मिल जाएगा कि अब यहाँ पर इनका गुणा इन्फिनाइट तक नहीं हो रहा है। रूट पाँच इंटू रूट पाँच इंटू रूट पाँच कितने बार हो रहा है, केवल तीन बार। तो सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, किस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर इसका कॉन्सेप्ट हम समझे तो यहाँ पर रूट पाँच इस वाले रूट से शुरू करेंगे। रूट पाँच और रूट पाँच का मतलब क्या होता है, पाँच की घात एक बटे दो। गुणे में कितना लिखा हुआ है, पाँच, इसके गुणे में लिखा हुआ है पाँच, और फिर इसमें रूट लगा हुआ है तो इसकी घात कितनी होगी, एक बटे दो। फिर यहाँ पर गुणे में कितना लिखा हुआ है, पाँच, और फिर रूट लगा है तो इसकी भी घात कितनी हो जाएगी, एक बटे दो हो जाएगी। क्लियर है? अब देखिए आधार यह समान है, यहाँ पर आधार आपको समान दिख रहे हैं। जब आधार समान है गुणा करेंगे तो घातें जुड़ जाएंगी, तो पाँच गुणे पाँच है, पाँच की घात एक बटे दो है, यहाँ पर पाँच की घात एक होगी। अगर घात कुछ भी नहीं लिखी होती है तो एक मानते हैं। इन दोनों का जब गुणा होगा तो पाँच और पाँच की घात क्या आ जाएगी, एक बटे दो प्लस एक, यानी दो एक कम दो एक तीन, तीन बटे दो, और इसकी होल पावर लगी है एक बटे दो, गुणे कितना है पाँच, और इसकी पावर एक बटे दो यहाँ पर लगी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये ब्रैकेट ओपन करेंगे, घातों का गुणा हो जाएगा, पाँच की घात कितना आ जाएगा, तीन बटे चार आ जाएगा, गुणे पाँच लिखा हुआ है, पाँच की घात एक यहाँ पर लेंगे कि घात कितनी है, एक बटे दो है। ठीक है, आगे इसे सॉल्व जब करेंगे तो पाँच की घात तीन बटे चार इंटू पाँच की घात एक लिखा हुआ है, फिर से क्या होंगी, घातें जुड़ जाएंगी, तो पाँच की घात चार एक कम चार और चार तीन सात, कितना हो जाएगा, सात बटे चार हो जाएगा। और यहाँ पर ऊपर एक बटे दो घात इसकी भी लगी हुई है। ठीक है, जब ये ब्रैकेट ओपन करेंगे घातों का गुणा हो जाएगा, तो पाँच की घात सात बटे कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, चार दूनी आठ। यह हमारा क्या होगा, आंसर होगा इस प्रश्न का। अब देखिए इसकी साल्ट ट्रिक क्या है। सीधे सीधे जितने भी रूट लगे हैं, सबसे पहले तो जो आधार लिखा हुआ है रूट के अंदर संख्या लिखी हुई है वह संख्या लिख लेंगे, यहाँ पर पाँच लिख लेंगे, और फिर यहाँ पर जितने रूट लगे हुए हैं वह हम दो की घात में लगा देंगे, मतलब उतने ही बार हम दो का गुणा करेंगे। एक दो तीन रूट लगे हैं तो दो गुणित दो गुणित दो कितना आएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। तो इसकी घात लिखेंगे और हर में लिखेंगे आठ, और अंश में आठ में से एक घटा देंगे, कितना बचेगा सात, सात लिख देंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे भी इस तरह के और प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तब आपको और अधिक क्लियर होगा। जैसे यहाँ पर छः रूट छः रूट छः रूट छः लिखा हुआ है, तो सबसे पहले तो आधार लिख लेंगे, उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर जितने रूट लगे हैं उतने ही बार दो का गुणा कराना है, तो दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, छः की घात हर में सोलह और अंश में कितना होगा, पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, तो छः की घात पंद्रह बटे सोलह हो जाएगा। क्लियर है। अगर यहाँ पर रूटों की संख्या मान लें एन, देखें एक फार्मूला भी यहाँ पर बनाया जा सकता है। अगर यहाँ पर रूट की संख्या मान लेते हैं एन, तो फार्मूला क्या होगा, जो यहाँ पर आधार दिया गया है, आधार या जो भी संख्या है उसकी घात क्या होगी, एन माइनस वन बटे, सॉरी यहाँ पर एन टू की पावर एन माइनस वन बटे टू की पावर एन। देखिए क्या हो रहा है, जितने एन है उतने ही बार दो की घात लगाई जा रही है, तो आधार की घात क्या हो जाएगी, दो की घात एन माइनस वन। देखिए दो की घात एन किया गया है यानी दो की घात चार माइनस वन ऊपर लिखा है और नीचे क्या लिखा है, दो की घात एन लिखा हुआ है। तो यह फार्मूला भी बना सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही देख लें कि दो का गुणा करें दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, बटे में सोलह, ऊपर क्या होगा, पंद्रह होगा। अब यहाँ पर ऑप्शन आंसर कौन सा होगा, क्या आंसर होगा, देखिए सात आधार है, सात लिख लेंगे, दो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तो ऊपर रहेगा पंद्रह और नीचे कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। सात की घात पंद्रह बटे सोलह क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह इंटू रूट ग्यारह, कितने बार है, एक दो तीन चार पाँच, तो ग्यारह लिखेंगे और दो की घात पाँच, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो ऊपर कितना आ जाएगा अंश में इकतीस बटे कितना होगा बत्तीस, तो ग्यारह की घात इकतीस बटे बत्तीस जो है हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं टाइप ई की तरफ। पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, अंडर रूट ग्यारह प्लस इक्कीस प्लस सोलह। कभी भी ऐसा प्रश्न आ जाए जहां पर प्लस हो रहा हो और इस तरह से संख्याएं दी गई हो, तो आपको क्या करना है, इसके लास्ट से स्टार्ट करना शुरू कर देना है। लास्ट में कितना लिखा हुआ है, रूट सोलह लिखा हुआ है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट बताता हूँ, फिर बताता हूँ आपको कि इसकी शॉर्ट ट्रिक भी है जिससे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, रूट सोलह है। जब रूट सोलह को सॉल्व करेंगे तो रूट सोलह का मान कितना आएगा, चार आएगा, और फिर कितना हो जाएगा, अंडर रूट ग्यारह प्लस रूट इक्कीस प्लस चार, और इक्कीस चार क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, तो अंडर रूट ग्यारह प्लस रूट कितना होगा, पच्चीस होगा। पच्चीस रूट पच्चीस को सॉल्व करेंगे, रूट पच्चीस का मान क्या होता है दोस्त, पाँच होता है, तो कितना हो जाएगा, रूट ग्यारह प्लस कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। अब यह कितना हो जाएगा, रूट में सोलह हो जाएगा, और रूट सोलह का मान क्या होगा, चार होगा, और चार यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब देखें अगर इसके शॉर्ट ट्रिक की बात करें ना, तो यहाँ पर जो शॉर्ट ट्रिक है इसकी, वह लगभग 99% प्रश्नों में सही हो जाती है। अगर कुछ चीज़ों का आप ध्यान दें तो यहाँ पर 99% क्वेश्चन ऐसे होंगे जहाँ पर वह शॉर्ट ट्रिक सही होगी। हो सकता है कि एक आध प्रश्न ऐसा हो जो मैं आपको बता दूंगा कि कब ऐसा हो सकता है जहाँ पर यह ट्रिक काम नहीं कर पाएगी। ठीक है, तो यह चीज़ भी आप समझ लीजिए। कॉन्सेप्ट जो आपका है यह हमेशा आपका एक्यूरेट रहेगा, 100% यह सही यहाँ पर उत्तर आएगा, लेकिन ट्रिक से हो सकता है कभी आपका कुछ गलत भी आ जाए।
जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर रूट के पहले ही कौन सी संख्या है, 11 है, ठीक है, तो आप समझ जाएंगे। और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, प्लस लगा हुआ है, तो जो ट्रिक है वह यह है कि रूट 11 है और उसके बाद प्लस लगा हुआ है। अगर यहाँ पर कुछ नॉर्मल सी संख्याएं हैं, यानी बहुत बड़ी संख्याएं नहीं हैं, तो आप सीधे से यह जान जाएंगे कि 11 के बाद जो पूर्ण वर्ग संख्या आएगी वह क्या है, 16 है। तो यहाँ पर प्लस पाँच हो जाएगा और कितना आ जाएगा, 16 आ जाएगा। एक बार आप इसे और चेक कर लेंगे अगर इसे थोड़ा सा एक्यूरेट करना चाहते हैं कि जो अगला प्रश्न है, मतलब इसके बाद अगली संख्या है 21, इसके बाद वाली पूर्ण वर्ग संख्या क्या है, 25 है, तो इसका वर्गमूल क्या होगा, 5 होगा, और फिर यह 16 हो जाएगा, और 16 का वर्गमूल जो होगा वह कितना होगा दोस्त, 4 होगा। तो सार ट्रिक सीधे सीधे यही है कि 11 के बाद वाली जो संख्या हो पूर्ण वर्ग, उसका वर्गमूल हमें निकाल लेना है, बस हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। जैसे यहाँ पर 136 दिया गया है, तो अब 136 के बाद कौन सी ऐसी संख्या है जो पूर्ण वर्ग है, तो आप कहेंगे कि 144 ऐसी संख्या है जो पूर्ण वर्ग है, तो इसका आंसर क्या आएगा, 12 आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर रूट 144 बन जाएगा। ठीक है, अब इसे सॉल्व करके अगर देखना है तो सॉल्व करेंगे, उनचास का वर्गमूल निकालेंगे 7, और फिर यहाँ पर कितना दिया गया है, 57 दिया गया है, इसमें 57 जोड़ देंगे और फिर क्या करेंगे, 136 में वह संख्या जोड़ेंगे। जब इसमें 57 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 64 आ जाएगा, सात सात चौदह चौंसठ, और चौंसठ का वर्गमूल निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, 8 आ जाएगा, 136 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 144 आ जाएगा, बराबर कितना होगा, 12 आंसर आ जाएगा। तो देखिए जैसे ही यहाँ पर 144 आया है उसी तरह से यहाँ पर भी हमने पहले ही क्या लिख लिया, 144 लिख लिया, और यही इस प्रश्न की जो है ट्रिक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ पर 76 दिया गया है ना, तो आप देखेंगे कि 76 के बाद तुरंत बाद, 76 के तुरंत बाद कौन सी ऐसी संख्या हो सकती है जो पूर्ण वर्ग हो, क्योंकि यहाँ पर प्लस लगा है, तो 76 के बाद कौन सी संख्या होगी, 81 होगी। ठीक है, तो 76 में प्लस कितना कर दें तो 81 आ जाए। कुछ करें या ना करें, हमें अगर यह पता नहीं है कि कितना प्लस करें, मतलब इनका अंतर कितना है 86 और 71 का, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, अगर यहाँ पर 5 जोड़ देंगे तो इस 5 से हमें कोई लेना देना नहीं है, बस यह हम देख लेंगे कि 5 का जो स्क्वायर है वो 25 है और यह संख्या 25 के आसपास ही है। ठीक है, तो बस इतना हमें जानने के लिए यहाँ पर चाहें तो 5 लिख सकते हैं कि 76 प्लस 5 81। वैसे हमें इसकी भी ज़रूरत नहीं होगी, जैसे हमें पता चलेगा 76 के बाद वाली संख्या 81 है तो 81 का क्या करेंगे, वर्गमूल निकालेंगे और आंसर क्या आ जाएगा, 9 आ जाएगा। तो 9 यहाँ पर इसका आंसर होगा जो कि बिल्कुल सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अब देखिए यहाँ पर कितना दिया गया है, 54 दिया गया है।
लेकिन चौवन के बाद माइनस लगा हुआ है, तो अब हमें देखनी है, देखना है कि चौवन में कितना घटाने पर एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो सकती है, यानी कि चौवन से पहले कौन सी ऐसी संख्या है जो पूर्ण वर्ग रही होगी। ठीक है, तो सात सते उनचास, उनचास ऐसी संख्या है जो चौवन से पहले थी और पूर्ण वर्ग थी, तो यहाँ पर आंसर जो होगा वह कितना होगा, सात होगा। ठीक है, अगर इसे सॉल्व करें तो यहाँ पर कितना आएगा, तीन, और तैंतीस प्लस तीन कितना होगा, छत्तीस। ठीक है, इसका मान आ जाएगा छत्तीस, और फिर छत्तीस और उन्नीस को जोड़ देंगे तो कितना आएगा, नौ छः पंद्रह के पाँच, हासिल लगे एक चार, कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा, और छत्तीस का क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा। ठीक है, छत्तीस का वर्गमूल भी तो निकालेंगे, छत्तीस का वर्गमूल क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा, और जब छः को उन्नीस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस, नौ छः पंद्रह और पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे तो पाँच आ जाएगा, और पाँच घटा देना है चौवन में से, जब चौवन में से पाँच घटा देंगे तो कितना आएगा, उनचास आ जाएगा, और उनचास का मान क्या होगा, सात होगा, यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ पर देखें एक सौ छः माइनस एक सौ छः माइनस यहाँ पर दिया गया है, तो जब माइनस हमें मिल जाए, जब हमें पता है कि यहाँ पर माइनस लगा हुआ है, तो हमें देखनी है कि 106 के पहले कौन सी संख्या है, तो 100 है, और 100 का वर्गमूल निकालेंगे क्या आ जाएगा, 10 आ जाएगा, 10 यहाँ पर आंसर होगा। अच्छा, यहाँ पर जैसे ही माइनस छः करेंगे ना, तो यह भी तो चेक कर लेंगे कि छः का स्क्वायर छः छः के छत्तीस, या छत्तीस के आसपास है संख्या, इसका मतलब यहाँ से हमें छः ही बाहर आकर के मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ से हम क्वेश्चन को और ज़्यादा जो है एक्यूरेट कर सकते हैं कि यह प्रश्न सही होने की संभावना और ज़्यादा 99.99% तक बढ़ जाती है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन में। यहाँ पर देखें 30 है और 30 माइनस, तो 30 के पहले कौन सी संख्या है पूर्ण वर्ग, 30 में 5 घटा दें तो 25 आएगा, और 25 का क्या होगा, 5 होगा। ठीक है, और यह देखें पाँच पंचे पच्चीस के आसपास है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 5 ही आ जाएगा उत्तर। ठीक है, तो यह थे आज के प्रश्न, आज के कॉन्सेप्ट। मैंने आपको कॉन्सेप्ट और ट्रिक दोनों बताने की कोशिश करी है, दोनों समझाने की कोशिश करी है कि आपको एक कॉन्सेप्ट जो है वह बिल्कुल पता होना चाहिए और उसके बाद ट्रिक भी आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, और अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो डेली सुबह छः बजे और डेली शाम को सात बजे रीजनिंग और मैथ की क्लासें चल रही हैं, उन्हें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपके कोई भी डाउट हो या फिर आपको कोई भी परेशानी हो, कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, अगर आपको लगता है कि वीडियो यह हेल्पफुल है तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर दीजिए। और मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।